हेलो सभी को नमस्ते। Welcome to study mantra education. जय हिंद, जय भारत। कैसे हो? उम्मीद करता हूँ शानदार होगे। तो कल वैसे ही हम डिस्कस कर रहे थे कि नए बच्चे जो आ रहे हैं या <clears throat> खासकर इस वैकेंसी के बारे में हमारे ग्रामीण इलाकों में तो बहुत कम पता होता है। शहरों में तो फिर भी अवेयरनेस होती है, सबको पता है कि पेरेंट्स गाइड कर देते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि जो पेरेंट्स होते हैं शहर में आए हैं, पढ़े लिखे होंगे या कोई बिजनेसमैन होगा या कोई नौकरी वाला होगा। तो गाँव में इस भर्ती में क्योंकि एज फैक्टर बहुत मायने रखता है, यहाँ साढ़े सोलह साल से साढ़े उन्नीस साल तक या उन्नीस साल तक, क्योंकि इस ड्यूरेशन में बच्चा प्लस टू कर लेता है, फिर बीएससी में एडमिशन ले लेता है, तब तक उसकी एज चली जाती है, उसको नहीं पता चलता कि मुझे ऑफिसर भी मैं बन सकता था बारहवीं के बाद, और ऐसा कुछ भी नहीं था कि मैं नहीं बन सकता था, बस मैच्योरिटी और एक एक अनुशासन होना चाहिए था उस बच्चे में। उसको फिर एक लंबी जर्नी तैयार नहीं करनी पड़ती थी कि ग्रेजुएशन करूँ, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन करूँ, फिर बीएड करके STET, C TET, STET, NET, GATE कर, सब करके फिर मैं दोबारा, या फिर सीडीएस के बारे में बाद में पता चले ग्रेजुएशन के बाद, या फिर बारहवीं के बाद ही वो डायरेक्ट ऑफिसर बन सकता था। ऐसा उसे स्कूल में बहुत कम उसका इंटरेस्ट होता है, क्योंकि इंटरेस्ट पैदा किया जाता है। कोई बोले ना कि मेरा इंटरेस्ट है, कई बार इंटरेस्ट पैदा किया जाता है बच्चे में कि उसको बार बार वो चीजें बता के कि आप बारहवीं के बाद ऑफिसर बन सकते हो एनडीए के थ्रू, नेशनल डिफेंस अकादमी के थ्रू। कि एनडीए एक एग्जाम होता है जो डायरेक्ट आपको ऑफिसर्स बनाता है, आपको एक प्रकार से ये सोच लो कि आप लेफ्टिनेंट सीधे भर्ती होते हो, एक प्रकार की जॉब। जैसे सीडीएस में हम जाते हैं ग्रेजुएशन के बाद कि सीडीएस में तो चलो अप्लाई कर लेते हैं, आर्ट वाले भी अप्लाई कर लेते हैं, वो ओटीटी अलग होता है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ नॉन मेडिकल या आर्ट विद मैथ वाला ही अप्लाई कर सकता है। बट अगर उसको शुरुआत में ही दसवीं में ही, टेंथ स्टैंडर्ड में ही पता चल जाए कि हाँ मैं एनडीए की तैयारी करूँ और जो मैथमेटिक्स कर रहा हूँ इसको बहुत स्ट्रॉन्ग करूँ, और जो मैं दसवीं तक टेंथ स्टैंडर्ड तक मैं जीएस पढ़ते आ रहा हूँ, मैथ रीजनिंग जीएस जो भी पढ़ते आ रहा हूँ, एक लुसेंट आर अग्रवाल का मैथमेटिक्स, या जो मैं एक सिंपल सी कुछ भी कोचिंग ऑनलाइन आजकल सब कुछ है, तो वो ग्यारहवीं बारहवीं के साथ अपना मैथमेटिक्स मजबूत करे जो 300 नंबर का आता है, 150 क्वेश्चन होते हैं, 600 नंबर का आता है, 300, और दोनों की ड्यूरेशन ढाई घंटे की होती है, एक 600 का एक 300 का, 900 नंबर का पेपर होता है, फिर एसएसबी होती है। तो इस ड्यूरेशन, इस दौरान अगर बच्चा दसवीं में ही किसी बच्चे को बहुत अच्छी गाइड मिल जाए कि आप बेटा डायरेक्ट, क्योंकि एक लंबी जर्नी खाम खाई उसके 10 साल मेंटली हरासमेंट, जब वो 30 का भर्ती होगा, जब वो 30 का भर्ती होगा तब तो उस बच्चे को सर्विस करते हुए 11-12 साल हो जाएँगे एनडीए में, और शायद वो 15-20 साल बाद वीआरएस लेके अपना बिजनेस या बहुत बड़ा या वो बहुत बड़े ओहदे पे पहुँच जाएगा। मतलब ये समझ लो कि वो सीधा का सीधा ए ग्रेड ऑफिसर्स और अपना सुरक्षा कवच में पहुँच जाए 11-12 साल में। तो तो कहने का मतलब कि दसवीं के बाद एक एनडीए की वैकेंसी आती है, हर साल दो बार आती है। उसमें 150 क्वेश्चंस जो आप इसका देख लेते हैं कि कैसे ये भर्ती पूरी होती है। और जो माता पिता अभी अपने बच्चों को ऑफिसर्स देखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत जल्दी 10 जून को एनडीए का बैच आ रहा है हमारा, एनडीए नेशनल डिफेंस अकादमी। जीएस की बहुत बेहतरीन टीम आपके साथ समक्ष पढ़ाती ही है और ग्यारहवीं बारहवीं का जो मैथमेटिक्स है उसके नए टीचर्स बहुत जल्दी। तो एनडीए में दो साल में दो बार एग्जाम होता है, पहली बात तो ये खास बात है। लेकिन एज बहुत छोटी है, साढ़े सोलह साल, ठीक है ना, कि एक बच्चा साढ़े सोलह साल का ऑफिसर बने, देखियो। और गाँव में हमें पता ही नहीं चलता, हम तो बीस बाईस के पता, ओहो मुखर्जी नगर दिल्ली, ओहो एसएससी सीजीएल, ओहो सीपीओ सीएचएसएल, या फिर किसी के बहुत अच्छे गाइड होंगे तो यूपीएससी की तरफ चला जाता है। तो साल में दो बार होता है एनडीए। इसमें जो आप ग्यारहवीं बारहवीं में मैथमेटिक्स पढ़ते हो, जैसे इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशंस, ट्रिग्नोमेट्री, फंक्शंस, तो वो सारे चैप्टर यहाँ पर पूछे जाते हैं। ग्यारहवीं और बारहवीं का जो मैथमेटिक्स होता है उसके 150 क्वेश्चन आते हैं, दो नंबर के आते हैं, 300 नंबर का एक पेपर होता है। एक जीटी बोलते हैं जिसमें आपके 300 क्वेश्चन आएँगे, दो नंबर के आएँगे, छह नेगेटिव मार्किंग है दोनों में अलग अलग, ये 600 का, तो टोटल 900 नंबर का पेपर होगा। अब ये 300 क्वेश्चन कौन से हैं? ये 300 क्वेश्चन वो हैं, इसमें करंट अफेयर ज्यादा आती है। साइंस का जो वेटेज आपने दसवीं तक, ग्यारहवीं, बारहवीं, दसवीं तक जो आपने सामान्य विज्ञान पढ़ी वो पूछा जाएगा। आपने history, polity, geography, current affair, economics, ये जो विषय हैं वो 300 नंबर के आएँगे और 300 क्वेश्चन आएँगे। और आप देखो कि जो बच्चा, चलो अब तो जो बच्चा कोई बड़ा है वो वीडियो देख रहा होगा, उसको तो आता ही हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी से, लेकिन जो बच्चा दस बारहवीं कर रखा है उसके ना के बाबर और हुमायूं नए नए से हैं, वो लगेगा कि हाँ पढ़े हुए तो हैं, लेकिन उसको नहीं पता कि तुगलकमान नीति किसने लॉन्च की थी या सिकंदर सानी किसको बोला जाता है, क्योंकि वहाँ पर हमने सिर्फ सब्जेक्टिव लिखा था। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने के लिए हमें फैक्ट पे ज़्यादा जोर देना पड़ता है, तो यहाँ पर उसको फैक्ट याद रखने पड़ेंगे। और करंट अफेयर बहुत अच्छी आती है यहाँ एनडीए में, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स और जो नए बच्चे हैं एनडीए की तैयारी करना चाहते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें बेटा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है जहां पर आपको एनडीए के प्रीवियस ईयर पेपर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे शाम तक, ठीक है। और फेसबुक वालों आप भी, ठीक है। तो ये एक पेपर रहेगा। फिर इसके बाद एसएसबी होती है, ये सारी चीजें इसमें लिखी गई हैं, उसमें मैंने वर्बली आपको बता भी दी है कि कैसे कैसे कौन सी चीजें रहती हैं। एनडीए 2024 ऑफलाइन मोड पेपर होता है, ठीक है। ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली हैं जो भी इन्होंने लिखा है।
ऑफिसर्स ऑन साल में दो बार होता है। फिर एसएसबी होती है, जो इंटरव्यू होता है, वो एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव होता है इस पेपर का, जिसमें उसको देखा जाता है। इस ऐसे जो एग्ज़ाम्स होते हैं, खासकर मिलिट्री स्कूल के बच्चे जाते हैं, इसमें अनुशासन देखा जाता है, एक कि बच्चे में डिसिप्लिन है या नहीं है, उसमें बोलने का तजुर्बा है या नहीं है, उसका दृष्टिकोण देखा जाता है चीज़ों को लेकर, कि आपको कोई पिक्चर्स दे दी, जैसे कोई भी पिक्चर्स दे दी, जैसे घोड़े पर कोई जा रहा है, घोड़े पर कोई आदमी बैठा है और उसके हाथ में कमा पीछे तलवार लटकी हुई है, तो उसका दृष्टिकोण देखा जाएगा कि आप इस पे ऐसे लिखो, या कोई पेंटिंग दे दी, उस पेंटिंग पे आपको कोई ऐसे लिखना होगा, ग्रुप डिस्कशन होगा और स्टोरी मेकिंग होगी आपकी वहाँ पर, स्टोरी मेकिंग आपको सीख, मतलब आपका एक दृष्टिकोण देखा जाएगा कि आप ऑफिसर बनने लायक हो, क्योंकि क्योंकि पेपर आपने पास कर लिया, एक पड़ाव जो महत्वपूर्ण था वो आपने पास कर लिया, अब आपका ज्ञान नहीं देखा जाएगा कि आपको कितनी नॉलेज है, अब आपकी एनालिसिस और रीजनिंग और लॉजिक पावर देखी जाएगी कि बच्चे में कितनी उसमें उस चीज की ऑब्जर्वेशन है किसी चीज को लेकर। क्योंकि ऑफिसर्स जो बनते हैं आर्मी, आपको भी पता है कभी भी सीज फायर हो गया कि डिसीजन लेना, क्योंकि डिसीजन मेकिंग पावर देखी जाती है कि बच्चे में है या नहीं है। बस रफ एंड टफ होता है कि कोई ऐसे कि जवान मरते हो और वो सोचता रहे कि हाँ, तो ऐसे बच्चों को कभी नहीं लेंगे वो। या कोई बहुत गुस्से वाला हो, दिख रहा हो कि हाँ ये तो एग्रेसिव हो जाता है छोटी सी चीज पर, लाइक मी, तो ऐसे उसको कभी नहीं लेंगे वो, ना लिया उन्होंने, क्योंकि वो क्या करेंगे एसएसबी में देख लेंगे। एसएसबी होता ही ऐसा है कि उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, एक पर्सनैलिटी टेस्ट होता है उसके दिमाग का और उसके शरीर का, ठीक है। आप वो खाना खाएगा मैस में, उसकी ऑब्जर्वेशन चलेगी कैमरे में कि वो खाना कैसे खा रहा है, ठीक है। वो जहाँ पर वो रहेगा हफ्ते दस दिन एसएसबी में, उसकी जब वो जब उसका जहाँ पर उसका इंटरव्यू होगा, रेलवे स्टेशन से उसको गाड़ी लेने आएगी, वहां से उसका इंटरव्यू शुरू हो जाता है। उसके बोलने के लहजे से लेकर उसके वहां अकादमी में पहुंचेगा जहां पर उसका उसका इंटरव्यू है, वहां पर जो ऑफिसर से नमस्ते करेगा, हाथ मिलाएगा, क्या करेगा, इस तरीके से नमस्कार करेगा या जय हिंद करेगा, सब चीज़ें ऑब्जर्वेशन की जाती है। देन आफ्टर ये एसएसबी होता है। और इसके लिए बहुत सारी अकादमियां हैं हर भारत में जो तैयारी करवाती हैं। बहुत सारे लेफ्टिनेंट जो हैं रिटायरमेंट के बाद इनकी तैयारी करवाते हैं। तो नए बच्चों को इसकी तरफ मूव ऑन करो कि अब एनडीए का एक क्रेज हो चुका है, क्योंकि बच्चे प्रतिभाएं गांव में खूब होती हैं, बस बताने वाला होना चाहिए कि कोई समय पर उसको सही से गाइड कर दे कि ये चीजें होती हैं बेटा और आप ऑफिसर्स बन सकते हो। क्योंकि हमें तो बाद में बताया जाता है कि पहले जैसे हमारे सीनियर्स होते थे, जो भी टी बी एड कर लो, एमएससी कर लो, सब कुछ नौकरी ही नौकरियां हैं। पता चला कि बीएड के बाद टीजीटी 2016 के बाद अब आई है, वो भी पूरी नहीं हो रही है। बेटा वो कर लो, वो कर लो, क्योंकि सॉफ्ट कॉर्नर मतलब भीड़ जहाँ ज़्यादा है वो हमें बताई जाती है। हालाँकि भीड़ यहाँ भी है, लेकिन जो 16 साल का बच्चा है, साढ़े सोलह साल का बच्चा, उसके पास जो एक एनर्जी होती है, वो 30 साल के पास 30 वाले के पास नहीं मिलेगी। उसके पास जो सिटिंग है, चेयर्स पे बैठने की, पढ़ने की वो नहीं मिलेगी जो 30 साल का है। जो 16 जो, जो यंग है, वो उसमें एक जुनून होता है कि हाँ तभी तो सौ बटा सौ लेता है हर एग्ज़ाम में। तीस वाला सोचेगा इस पास हो जाए, सत्तर अस्सी आ जाए, बहुत है। तो एनडीए की तैयारी कर सकते हैं आप, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके बारे में बहुत जल्दी जल्दी आपको गाइड कर दिया जाएगा। जैसे जैसे इसके प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ो एक बार, अगर आप दसवीं अभी हुए हैं, क्योंकि एक तो ड्रॉप आउट किया जाता है, ड्रॉपर बने कि बारहवीं के बाद एक साल एनडीए के लिए स्पेशल करें, एक साथ साथ ही तैयारी चले, क्योंकि 300 नंबर का वही मैथ आना जो हमें, हम ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ते हैं, सब पढ़ते हैं वहाँ set, sub set, integration, differentiation, trigonometry सब पढ़ते, कौन नहीं पढ़ता। तो वही पेपर में पूछा जाएगा, तो क्यों ना उसको सीडीएस उस एनडीए लेवल का तैयार किया जाए, साथ में एनडीए की बुक रखी जाए कि हाँ ये जो मैं कर रहा हूँ एनडीए में पूछा जाएगा। दैट्स ऑल. लव यू सभी को, जय हिंद, जय भारत।